Yeah, so hello everyone, Hitesh here. Today we're gonna talk about a web series called The Witcher. आज हम इसके season one and last eighth episode के बारे में बात करने वाले हैं, जो कि इस सीजन वन का फिनाले है। एंड I hope कि इसके पहले एक्सप्लेन करे हुए आपने मेरे सारे एपिसोड्स को देखा होगा, और अगर नहीं भी देखा होगा तो एज यूजुअल उन सभी के लिंक्स आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। आप वहां से भी जाकर उन सभी को चेकआउट कर सकते हैं। So now without wasting time चलिए आते हैं इस कहानी की मेन स्टोरी लाइन की तरफ। इसकी शुरुआत में हम देख पाते हैं उन सभी सिंबल्स को जो कि हर एपिसोड के स्टार्ट में हमें दिखाए जाते थे, और अब ये सभी मिलकर इस शो का मेन सिंबल बनाते हैं, या फिर कह सकते हैं कि द विचर का लोगो। इन सभी सिंबल्स के मिल जाने का मतलब था कि अब सारी टाइमलाइंस एक हो चुकी है, और जैसा कि मैंने आपको बताया कि लास्ट सेवंथ एपिसोड में ही विचर सीरीज से मिलने वाला था, लेकिन निल्फगार्डियंस के हमले की वजह से वो मिल नहीं पाए थे। और इसी के साथ इस एपिसोड की शुरुआत होती है, जहां पर हम देख पाते हैं कि उस बड़ी सी जंग के बाद में गेराल्ट सिंट्रा से वापस बाहर जा रहा होता है, लेकिन तभी रास्ते में उसे एक आदमी दिखाई पड़ता है जो कि जंग के बाद बचे हुए लोगों की लाशों को जमीन में दफना रहा होता है, जिसे देख गेराल्ट कहता है कि आखिर तुम ये सब काम क्यों कर रहे हो, तुम चाहो तो अभी अपने घर पर भी जा सकते हो, रात काफी ज्यादा हो चुकी है, इस वक्त ये जगह सुरक्षित नहीं है क्योंकि जानवर किसी भी वक्त इन्हें खाने के लिए आ सकते हैं। लेकिन वो शख्स कहता है कि मैं सिंट्रा का वासी हूँ और ये सभी मेरे ही सिपाही थे, इसलिए जब तक मैंने इज्जत से जमीन में दफना नहीं देता मैं यहाँ से नहीं जाऊंगा। लेकिन तभी वहां पर एक नेक्रोफेज नाम का एक मॉन्स्टर पहुंच जाता है जो कि इन दोनों पर ही हमला कर देता है। देखा जाए तो ये नेक्रोफेज मुर्दा खाने वाले जीव होते हैं जो कि जानवरों के साथ साथ इंसानों की भी लाशें खा जाते हैं, लेकिन अगर इन्होंने किसी जिंदा इंसान को काट लिया तो वो ऑन द स्पॉट मर जाएगा। यहाँ पर गेराल्ट उस नेक्रोफेज का सामना करने लगता है और उस इंसान की जान बचाने की कोशिश भी करता है, लेकिन लड़ाई के वक्त वो नेक्रोफेज गेराल्ट की जांघ पर काट खा जाता है, जिस वजह से गेराल्ट वहीं पर बेहोश होकर गिर जाता है। जिसके बाद में सीन शिफ्ट होता है कहानी की दूसरी लीड कैरेक्टर यानी कि सीरी पर। इस वक्त जब उसकी आंखें खुलती है तो वो देख पाती है कि इसको जो भी लोग पकड़ने आए थे वहां पर तो बस अब उन लोगों की लाशें ही पड़ी थी, कोई जमीन पर पड़ा था तो कोई पेड़ पर लटका हुआ था। जहां पर वही पिछले एपिसोड वाली लेडी उसे ढूंढते हुए यहाँ पहुंच जाती है और अपने साथ लेकर घर चली जाती है। वो लेडी उसे कहती है कि तुम अकेली लग रही हो और साथ ही तुम सिंट्रा की क्वीन की पोती हो, इसे तुम अपना ही घर समझो और किसी भी चीज की जरूरत हो तो मुझे बता देना, क्योंकि वैसे भी मुझे कोई बेटी नहीं है, तो तुम्हारी हेल्प करने में तो मुझे खुशी ही होगी। और साथ ही जाते वक्त ये भी कह देती है कि हो सकता है कि शायद डेस्टिनी ने ही मुझे तुझसे मिलाया हो। दूसरी तरफ बचे हुए कुछ मेजर्स जो कि निल्फगार्डियंस का सामना करना चाहते थे वो एरिटूजा से निकलकर उनका सामना करने के लिए आगे बढ़ रहे होते हैं, लेकिन तब इन्हें पता चलता है कि जंग में पहुंचने से ये लोग थोड़े लेट हो चुके हैं, क्योंकि ऑलरेडी निल्फगार्डियंस ने सिंट्रा पर हमला कर दिया होता है एक रात पहले ही। जिसके बाद में अब ये सारे मेजेस और जादूगरनियां स्वाडन हिल पहुंचते हैं उसकी सुरक्षा के लिए, क्योंकि गुप्त सूत्रों से इन्हें पता चला था कि निल्फगार्डियंस का अगला निशाना सिंट्रा के बाद में स्वाडन हिल ही होने वाला है। यहाँ पर टिसेया, येनेफर, ट्रेस और बाकी सभी आए हुए जादूगर स्वाडन हिल में रहने वाले लोगों के साथ मिलकर कुछ मैजिक वेपन्स बनाते हैं और साथ ही आने वाली निल्फ गार्डियंस की फौज के खिलाफ जंग की तैयारियां कर लेते हैं। यहाँ पर हम फ्रिंजिला को देख पाते हैं जो कि स्वाडन हिल से ही कुछ दूरी पर काफी दिनों पहले ही अपनी टीम के साथ पहुंच चुकी होती है और इनका प्लान ऑलरेडी सिंट्रा के बाद में स्वाडन हिल पर हमला करने का था। यहाँ पर फ्रिंजिला कहर को बताती है कि कुछ जादूगर और जादूगरनियां स्वाडन हिल के अंदर छुपे बैठे हैं और हमारे हमले का इंतजार कर रहे हैं। अब आप लोगों को बता दूं कि लास्ट एपिसोड के अकॉर्डिंग असली कहर मर चुका होता है और उसकी जगह एक डॉपलर ने ले ली होती है, जिसे कि ऑलरेडी निल्फ गार्डियंस के काफी सारे राज पता होते हैं। फ्रिंजिला बताती है कि अगर हमें स्वाडन हिल की जंग को जीतना है तो हमें आज रात ही चुपके से उन लोगों के ऊपर हमला करना होगा, क्योंकि अगर हमने कल सुबह तक का वेट किया तो उनकी ताकतें और ज्यादा बढ़ जाएगी, क्योंकि हमें इस जंग के साथ साथ सीरी को भी तो ढूंढना है। जहां पर केहिर इस बात को सुनकर अपने लोगों को जंग के लिए तैयार होने के लिए बोल देता है, जिसके बाद फ्रिंजिला एक ओपन स्पेस में आकर एक बड़े से आग का गोला बनाती है और एक सरप्राइज अटैक स्वाडन हिल पर कर देती है। लेकिन समय रहते येनेफर नींद से जाग जाती है और उसे पता चल जाता है कि स्वाडन हिल पर हमला होने वाला है। तभी वो अपनी मैजिकल पावर्स का यूज करती है और उस हमले को आसमान में ही रोक देती है। इस इतने बड़े हमले को देखकर और फ्रिंजिला और साथ ही निल्फ गार्डियन की सिपाहियों के बारे में सोचकर आधे मेजेस तो रात को ही वहां से भाग जाते हैं, जिसके बाद में सीन शिफ्ट होता है नेक्स्ट मॉर्निंग और अब हम यहाँ पर देखते हैं स्वाडन हिल वर्सेस निल्फ गार्डियंस की लड़ाई, जिसे कि बैटल ऑफ स्वाडन हिल भी कहा जाता है। यहाँ पर हम एक जगह पर फ्रिंजिला को देख पाते हैं जिसके हाथ में मैजिकल वूम्स और साथ ही डिमेरिटियम पाउडर होता है। अब इनका यूज क्या होता है वो मैं आपको आगे बताऊंगा। यहाँ पर हम एक मेज को भी देख पाते हैं जो कि स्वाडन हिल के रास्ते तक पहुंचता हुआ कोहरा पैदा कर देता है और इस कोहरे की मदद से निल्फ गार्डियंस की सेना स्वाडन हिल तक पहुंच सकती थी। लेकिन इस घने कोहरे को देखकर येनेफर इनकी चाल को समझ जाती है कि ये लोग कोहरे का इस्तेमाल करके अपनी सेना को छुपाते हुए यहाँ तक पहुंचा रहे हैं। ये बात जाकर येनेफर ट्रिस और टिसेया को बताती है और फिर ये सभी जादूगरनियां उन सभी पर मिलकर हमला करती हैं। यहाँ पर हम सीधे तौर पर देख सकते हैं कि निल्फ गार्डियंस के पास में सिपाही ज्यादा हैं, लेकिन अब स्वाडन हिल के पास में जादूगर ज्यादा हैं। लेकिन हर जादूगर की भी एक लिमिट होती है, वो कुछ ही हद तक अपने जादू को इस्तेमाल करके उनकी सेना को रोक सकते थे। यानी कि अगर सैनिक ज्यादा हो जाएंगे और अगर उनकी शील्ड को तोड़ने लगेंगे तो ये जादूगर भी उन्हें ज्यादा देर तक रोक नहीं पाएंगे। ऐसा ही कुछ इसके फर्स्ट एपिसोड में हमने देखा था जब मोज़ेक ने एक मैजिकल प्रोटेक्टिंग शील्ड बना दी थी सिंट्रा के कैसल पर। उसने सुबह से शाम तक तो उन लोगों को रोका, लेकिन शाम तक जब ज्यादा सिपाही आ गए तो मोज़ेक भी उन्हें नहीं रोक पाया था। और अब ऐसा ही कुछ हमें इस जंग में भी देखने को मिलता है, जहां पर ये जादूगर ज्यादा देर तक इन सैनिकों को रोक नहीं पाते हैं और धीरे धीरे करके खुद ही डिस्ट्रॉय होने लगते हैं। वहीं पर हम विल्गोफोर्ट और केहिर को भी देख पाते हैं। इन दोनों के ही बीच में एक शानदार तलवारबाजी की फाइट हो रही होती है और यहाँ पर एक लंबी चलने वाली जंग के बाद में विल्गोफोर्ट केहिर से हार जाता है। यहाँ पर हम उसी मेज को देख पाते हैं जिसे कि फ्रिंजिला ने एक मैजिकल वूम्स और साथ ही डिमेरिटियम पाउडर का बॉक्स दिया था। यहाँ पर मैजिकल वूम्स आकर हर किसी के कान में चले जाते हैं और उनके दिमाग पर कब्जा कर लेते हैं। ऐसा करने पर ये स्वाडन हील वाले लोग आपस में ही एक दूसरे के दुश्मन बन जाते हैं। और अब उस डिमेरिटियम पावर का यूज करते हुए फ्रिंजिला टिसिया की सारी मैजिकल पावर्स को खत्म कर देती है।
यानी कि जिसने उसे जादू सिखाया उसने उसी को ही मात दे दी। लेकिन यहाँ पर एक कहानी में प्लॉट ट्विस्ट है। हम देख पाते हैं कि विल्गोफोर्ट इस वक्त तक मरा नहीं होता है, वो सिर्फ बेहोश होता है और वो उठकर अपने ही एक साथी जादूगर को मार देता है। वेल अब उसने ऐसा क्यों किया इसका पता तो हमें अब सेकंड सीजन में ही चलेगा। यहाँ पर हम चलती हुई जंग को देख पाते हैं जहाँ पर अब एक एक करके हर जादूगर, हर सैनिक धीरे धीरे हारता नजर आता है, क्योंकि निल्फगार्डियंस की फौज काफी ज्यादा बड़ी होती है। यहाँ पर इस वक्त आग भी लग चुकी होती है और स्वाडन हिल का पूरा किला आग से घिर चुका होता है। वहीं पर येनेफर से मिलने के लिए अब टिसेया आती है और उसे बताती है कि यही वक्त है जब तुझे अपनी असली शक्ति का प्रदर्शन इन निल्फगार्डियंस के खिलाफ करना पड़ेगा, क्योंकि वो तू ही है जो इन सभी को रोक सकती है। जिसके बाद तो येनेफर को भी गुस्सा आ चुका होता है और वो जाकर स्वाडन हिल में लगी आग को अपने अंदर एब्जॉर्ब करने लगती है और फिर उसे अपनी सोर्स मैजिक के साथ में यूज करके उस पूरी आग को फुल पावर के अंदर निल्फगार्डियंस के ऊपर छोड़ देती है। येनेफर का अपने मैजिक पर इस कदर कंट्रोल होता है कि वो आग सिर्फ और सिर्फ निल्फगार्डियंस को ही जला रही होती है और आसपास मौजूद स्वाडन हिल के लोगों को छोड़ देती है। और ऐसा वो इसीलिए कर पा रही थी क्योंकि उसके अंदर एल्फ का भी खून मिक्स था और यही रीजन था कि उसने इतने बड़े मैजिक को अंजाम दिया। जिसके बाद में सब कुछ शांत हो चुका होता है और ये लड़ाई पूरी तरीके से थम चुकी होती है। यहाँ पर टिसेया येनेफर को ढूंढने की कोशिश करती है मगर वो उसे कहीं पर भी नहीं मिलती। इसका मतलब ये था कि हो सकता है कि येनेफर ने अपने आप को जंग में लड़ते हुए सेक्रीफाई कर दिया। जिसके बाद में सीन शिफ्ट होता है गेरोल्ट पर, जो कि सुबह उठने पर अपने आप को उसी शख्स की गाड़ी में पाता है जिसकी उसने एक रात पहले जान बचाई थी। यहाँ पर गेरोल्ट को पुराने विजन्स आने लगते हैं अपने बचपन के, जिसमें हम ये देख पाते हैं कि गेरोल्ट की मॉम एक जादूगरनी थी जिसने अपने ही बेटे गेरोल्ट को एक विचर बनाने के लिए वेसेमीर के पास छोड़ दिया था। वेसेमीर वो कैरेक्टर है जिसने की स्कूल ऑफ वुल्फ के अंदर अपनी विचर की ट्रेनिंग ली थी और वही सबसे पुराना विचर होता है। अपने विजन से वापस जागने के बाद में गेरोल्ट उस शख्स को कहता है कि तू मुझे वेसेमीर के पास ब्लू माउंटेन्स तक लेकर चल, क्योंकि इस वक्त वही मेरी मदद कर सकते हैं। लेकिन वो आदमी कहता है कि तुम्हारी हालत काफी ज्यादा खराब है, तुम्हें एक नेक्रोफिज ने काटा है और हो सकता है कि तुम जल्दी मर जाओ, मेरा घर यहीं पास ही है, इसलिए मुझे लगता है कि तुम्हें पहले मेरे घर चल लेना चाहिए, उसके बाद में तुम्हें जहां जाना है तुम जा सकते हो। यहाँ पर सीन शिफ्ट होता है रात में और अगेन गेरोल्ट को अपने पुराने विजन्स आने लगते हैं, जहां पर वो देख पाता है कि कोई औरत आकर उसे काढ़े पिला रही है। पहले उसे लगता है कि वो रेनफ्री है, फिर उसे उस औरत के अंदर येनेफर दिखाई पड़ती है, पर बाद में उसे क्लियर होता है कि ये कोई और नहीं बल्कि उसकी मॉम वेनेसा थी। कैसा शानदार कोइंसिडेंस है। अभी मेरे Hitesh Nagar मेन चैनल पर मैं ब्लेड सीरीज को कर रहा हूँ और वहां पर ब्लेड की मॉम का भी नाम वेनेसा था, जो कि एक वैम्पायर बन चुकी थी। और यहाँ पर विचर जो कि खुद ही दिखने में तो वैम्पायर जैसे ही है, मतलब है नहीं, बट इसकी मॉम भी यार वेनेसा और ऊपर से जादूगरनी। Well coming back to the main story, आप लोग सोच रहे होंगे कि विचर्स ने इतने लंबे लंबे टाइम जंप्स मारे, उसकी एज नहीं बढ़ी, तो इसकी मॉम इतनी जवान कैसे दिख रही है? तो भाई मैंने आपको बताया कि जादूगर विचर और मेजर्स की एज नहीं बढ़ती है और यही रीजन होता है कि इसकी मॉम इस वक्त भी इतनी जवान दिख रही होती है। गेरोल्ट अपनी मॉम पर गुस्सा होता है और कहता है कि क्या आपको मालूम भी है कि हम लोगों को जब विचर बनाया जाता है तो हमें किस किस कंडीशन से गुजारा जाता है। हमारा दस जनों का ग्रुप था और उनमें से हम सिर्फ तीन बचे थे, क्या आपको इस बारे में मालूम था? लेकिन उसकी मॉम उसे ठीक से जवाब नहीं देती और ये उसे उसकी डेस्टिनी बताकर चली जाती है। थोड़ी देर बाद में जब गेरोल्ट को होश आता है तो वो देख पाता है कि वहां तो कोई भी नहीं था, यानी कि ये उसका भ्रम था, मगर उसके जख्मों का इलाज हो चुका होता है। इसका मतलब ये था कि उसने सपने में अपनी मॉम को नहीं देखा, वो सब कुछ रियल था। जिसके बाद में सीन शिफ्ट होता है सीरी पर, जो कि अपने सपनों में गेरोल्ट और येनेफर को देख पाती है और अपने आप को यहाँ पर सेफ ना समझकर अपना क्लॉक पहनकर सीधा जंगलों में भाग जाती है, जहां पर हम ये देख पाते हैं कि वो शख्स जिसने गेरोल्ट को बचाया है, ये औरत उसकी बीवी होती है और ये घर इन्हीं का ही होता है। यानी कि जहां एक तरफ तो गेरोल्ट इसके घर में पहुंचा, वहीं दूसरी तरफ सीरी उस घर से भाग चुकी थी। यहाँ पर ये औरत इन दोनों को सीरी के बारे में बताती है। वो कहती है कि मुझे कल जंगल में एक लड़की मिली थी जिसकी हालत काफी ज्यादा खराब थी। ये सुनते ही गेरोल्ट को लगता है कि ये लड़की कहीं वो तो नहीं जिसके बारे में मुझे हर कोई इंडिकेट कर रहा था और बोल रहा था the girl in the wood is your destiny. और अब तो गेरोल्ट सीधा जंगलों की ओर भागने लगता है। लग रहा था मानो कि उसकी डेस्टिनी उसे पुकार रही हो। और तभी उसके सामने से स्लो मोशन के अंदर सीरी भागते हुए आती है। ऐसा लग रहा हो मानो राज के पास में सिमरन भागती हुई आ रही हो। तुझे देखा तो ये जाना सनम। वेल जोक्स अपार्ट, यहाँ पर अब फर्स्ट टाइम सीरी और गेरोल्ट आपस में मिलते हैं, जिसके बाद में सीरी उससे पूछती है कि आखिर ये येनेफर कौन है। और इसी तगड़े सस्पेंस के साथ में ये शानदार एपिसोड यहीं पर खत्म होता है। सो गाइज, आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज मुझे लाइक और comment करके जरूर बताइएगा, और अगर पहली बार इस चैनल पर आए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और जाने से पहले आप लोगों को बता दूं कि यहाँ पर द विचर का सीजन वन खत्म हो चुका है। इसका सेकंड सीजन सत्रह दिसंबर को रिलीज होने वाला है, यानी कि स्पाइडरमैन नो वे होम के साथ में, जिसे मैं जल्दी आपके सामने लाने की कोशिश करूंगा। सो तब तक के लिए keep watching and stay safe, and one more time guys, thank you very much for watching this video. मिलते हैं अगले वीडियो में।
Oh partigiano, portami via. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Oh partigiano, portami via, che mi sento di morire. Se io muoio da partigiano, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Se io muoio da partigiano, tu mi devi seppellire e seppellire lassù in montagna. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e seppellire lassù in montagna sotto l'ombra di un bel fiore.